ठीक है, तो ये सभी चीज़ क्या है, स्टैंड बाय वोल्टेजेस है, जो कि जैसे ही आप पावर एडाप्टर लगाते हैं, पावर कॉर्ड लगाते हो बोर्ड के अंदर, वैसे ही ये सप्लाई बन के बाहर आ जाती है। अगर ये सप्लाई बाहर नहीं आ जाती आती है तो उसके अंदर pfc का मॉस्फेट और ट्रांजिस्टर या फिर आपके ड्राइवर आईसी, उसमें से कोई एक खराबी होने की वजह से आपके मॉस्फेट यहाँ से उड़े रहेंगे, शॉर्टिंग नहीं है तो आपका स्टैंड बाय वाला सर्किट जो है रिस्पॉन्सिबल है। इसके अंदर के बाद में यही सप्लाई चल जाती है pfc को ऑन कराने के लिए, और यही सप्लाई चली जाती है हमारे लीनियर को किया है तो वहाँ पर जाके फॉलो कर लीजिए।
फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर जाके फॉलो कर लीजिए। आपको सिर्फ सर्च करना है वहाँ पर जाके Arunkumar Maurya वीडियोस, आपको लिंक आ जाएगा, उस पर क्लिक करना, वहाँ पर मेरा पिक आएगा तो पिक पे देख के आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको मेरा पेज ओपन हो जाएगा, वहाँ पर आपको वीडियो में जाओगे तो वहाँ पर बहुत सारे वीडियो आपको मिलेंगे देखने के लिए। आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो तो वहाँ पर भी देख सकते हैं, यूट्यूब पर भी देख सकते हो, दोनों जगह आपको वीडियो मिल जाएंगे। और कुछ वीडियो आपको वहाँ मिलेंगे, यहाँ नहीं मिलेंगे, जो यहाँ मिलेंगे वहाँ नहीं मिलेंगे, ऐसा भी हो सकता है। ठीक है, कुछ आपको पिक्स मिल जाएंगे, मदरबोर्ड का मार्क किया हुआ वोल्टेज मिल जाएंगे आपको, वो सारा चीज़ वहाँ पर मिल जाएगा। क्योंकि यूट्यूब पे वो सब चीज़ें नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि वो पिक रहता है एडिट किया हुआ, सब वोल्टेज मार्किंग लिखा रहता है, तो वो चीज़ हम लोग यूट्यूब पे डाल के कुछ मतलब नहीं है, फेसबुक पे चला जाता है वहाँ पर।
जो दो सेक्शन हमारे बचे थे, जो pfc और लीनियर का सेक्शन था, आज हम लोग लीनियर और pfc दोनों को देखने वाले हैं। स्टैंड बाय वाला सेक्शन हमारा पिछले वीडियो में हो चुका है। अगर आपने स्टैंड बाय वाला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए, आपको डाउट जो रहेगा इसके अलावा क्लियर हो जाएगा। ओके, तो हमने देखा था कि स्टैंड बाय के अलग अलग नाम होते हैं और सप्लाइयाँ भी अलग अलग होती है। जैसे किसी किसी में 3.3 होता है, किसी में 5 वोल्ट होता है, किसी में 5.3 होता है, किसी में 6.8 हो, एट होता है। ठीक है, तो ये सभी चीज़ क्या है, स्टैंड बाय वोल्टेजेस है, जो कि जैसे ही आप पावर एडाप्टर लगाते हैं, पावर कॉर्ड लगाते हो बोर्ड के अंदर, वैसे ही ये सप्लाई बन के बाहर आ जाती है। अगर ये सप्लाई बाहर नहीं आ जाती आती है तो उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ रिस्पॉन्सिबल क्या है हमारा स्टैंड बाय वाला सर्किट, इससे और इससे कोई मतलब नहीं है। ठीक है, अगर आपका जो मेन फिल्टर है, मेन फिल्टर जो यहाँ लगा रहता है, अगर वो आपको शॉर्टिंग दिखा रहा है तो ये स्टैंड बाय सेक्शन ऑन नहीं होगा, ये स्टैंड बाय वाला सेक्शन नहीं ऑन होगा। तो उस कंडीशन में कभी-कभी क्या होगा, आपका मॉस्फेट, आपका जो मॉस्फेट है pfc का मॉस्फेट और ट्रांजिस्टर या फिर आपके ड्राइवर आईसी, उसमें से कोई एक खराबी होने की वजह से आपके मॉस्फेट यहाँ से उड़े रहेंगे या फिर लीनियर के मॉस्फेट आपके शॉर्ट रहेंगे। ओके, तो ये सेक्शन की वजह से क्या हो सकता है कि यहाँ का जो 300 वोल्ट है वो ड्रॉप कर जाएगा, जिसकी वजह से आपको ये सप्लाई नहीं मिलेगा। ये एक कंडीशन होता है।
अदरवाइज अगर 300 वोल्ट यहाँ पर है आपका, फिर भी ये सप्लाई नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर जो इस लाइन में जो कैपेसिटर लगा होता है उसको आपकी शॉर्टिंग चेक करना है। अगर यहाँ पर शॉर्टिंग नहीं है तो आपका स्टैंड बाई वाला सर्किट जो है रिस्पॉन्सिबल है। इसके अंदर आता है क्या है, मॉसफेट आता है, ड्राइवर आता है, और किसी किसी में एस टी आर वाला रहेगा या फिर आठ लेग की आई सी लगी रहेगी तो वो डायरेक्टली ख़राब हो जाता है। ओके, अगर सप्लाई एक बार बन के फिर बंद हो रहा है, सप्लाई एक बार बन के फिर बंद हो रहा है, तो इस, इसको एक सप्लाई को सेंस कराया जाता है हमारे स्टैंड बाई वाले सर्किट को, जिसको हम बोलते हैं फीडबैक लाइन या फिर बोल सकते हैं एरर करेक्शन। तो वो सर्किट में भी आपको फॉल्ट हो सकता है या फिर दिक्कत आ सकती है। अब हमारा pfc का क्या काम होता है, pfc का फुल फॉर्म होता है पावर फैक्टर करेक्शन, ओके, जिसकी वजह से pfc रखा जाता है। ओके, तो जिसका काम क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ 300 वोल्ट से 390 करने का काम करता है। समझ में आया? 300 वोल्ट से 390 करने का ये काम करती है। अब जब ये 300 से 390 कर देगा, उसके बाद किसी किसी सर्किट में एक सिग्नल आता है लीनियर के ड्राइवर को कि pfc ओके, मतलब ये वोल्टेज को ये सेंस करा ले, कर लेता है और आगे एक सिग्नल निकाल देता है pfc ओके का। जैसे ही pfc ओके का सिग्नल इसको मिलेगा, साथ ही साथ इसके ड्राइवर को वीसीसी सप्लाई मिलता है जो कि 12 वोल्ट से लेके 20 वोल्ट तक रहता है। जैसे ही सप्लाई इसको मिलता है, ये 12 वोल्ट और 24 वोल्ट बनना शुरू हो जाता है। लेकिन अब यहाँ पर दो सेक्शन को ऑन होना है, दो सेक्शन को ऑन होना है। अब ये 12 वोल्ट और 24 वोल्ट कहाँ से लाएंगे, सॉरी 12 वोल्ट से लेके 20 वोल्ट तक हम कहाँ से लेके आते हैं। अब जो 12 से 20 वोल्ट है वो हम लेके आते हैं स्टैंड बाई वाले सर्किट से। स्टैंड बाई वाले सर्किट से कैसे लेके आएंगे, जो इसका रिसेटिंग कॉइल होता है, जो इसका रिसेटिंग कॉइल होता है या फिर टर्चरी वाइंडिंग होता है। जैसे कि मैंने क्वेश्चन पूछा था, बहुत लोगों ने आंसर दिया था, किसी ने एक्सिलरी वाइंडिंग बोला था, किसी ने टर्चरी वाइंडिंग बोला था, किसी ने रिसेटिंग वाइंडिंग बोला था, तो सभी लोगों ने नियर अबाउट सही आंसर दिया था। अब होता क्या है कि स्टैंड बाई वाले सर्किट से ही, स्टैंड बाई वाले सर्किट से ही एक सप्लाई निकलता है। कितना वोल्ट, 12 वोल्ट से लेके 20 वोल्ट तक। ये सप्लाई एक ऑप्टो कपलर और ट्रांजिस्टर से रोक के रखता है। कैसे रोक के रखता है वो सर्किट हम समझते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक ट्रांजिस्टर है जो कि ऑप्टो कपलर का है और ये उसका एलईडी है, बराबर। अब यहाँ पर एक ट्रांजिस्टर भी लगा रहता है जो कि पी चैनल का है, थोड़ा आप उसके बाद में इसके बेस को कंट्रोल किया जाता है, इसके बेस को कंट्रोल किया जाता है इसके ज़रिए से। और ये सप्लाई इस पे भी आके रुकी रहती है और यहाँ से यहाँ पर भी जाया रहता है। ओके, और साथ ही साथ यहाँ पर एक रजिस्टर मार के रखता है, या बोल सकते हो सर्किट थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है ये, एक रजिस्टर मार के ये सर्किट थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है, आपको अच्छे तरह से बता देता हूँ। छोटे से जगह में पंद्रह वोल्ट आके रखता है, बारह से लेकर बीस वोल्ट तक आके रखता है। जब ऑप्टो कपलर से इसको पी एस ऑन आता है तो यहाँ का वोल्टेज पड़ा हुआ और यहाँ का वोल्टेज उससे कम वोल्टेज यहाँ पर हो जाता है। जैसे अगर यहाँ बारह होगा तो यहाँ ग्यारह होगा या दस हो जाएगा, और यहाँ बीस रहेगा तो यहाँ पर सत्रह अठारह सोलह पंद्रह जो भी हो जाएगा हो जाएगा। उसके बाद में यही सप्लाई चल जाती है pfc को ऑन कराने के लिए, और यही सप्लाई चली जाती है हमारे लीनियर को ऑन कराने के लिए। समझ में आया? अब ये कैसे पहचानेंगे कि सप्लाई कहाँ पर आएगा, कौन से पिन पे आएगा? तो जहाँ पर ये वीसी सप्लाई जाता है वहाँ पर एक एक उससे उस सेक्शन में कपिस्टर लगा रहता है। यहाँ पर जाएगा तो यहाँ पर भी एक कपिस्टर लगा रहेगा। आपको वो देख के ही पहचानना है कि ये सप्लाई उस पिन पे आएगा। अगर ये सप्लाई नहीं मिलेगा तो वो दिक्कत करेगा, आपका pfc और लीनियर को ऑन नहीं करेगा। और ये सप्लाई एक ऑप्टो कपलर की मदद से आता है, और ऑप्टो कपलर जिस ऑप्टो कपलर से आएगा उस ऑप्टो कपलर के इस पिन पे जो सप्लाई यहाँ है, जैसे 20 वोल्ट रहेगा तो 20 वोल्ट यहाँ पर भी रहेगा और 20 वोल्ट आपका यहाँ पर भी रहेगा। तो आपको उसको ऐसे देख के ही आपको पहचान लेना है कि यही वो ऑप्टो कपलर है जो आपका pfc को ऑन कराएगा, या फिर बोल सकते हो कि लीनियर को ऑन कराएगा, या बोल सकते हो सप्लाई वोल्टेज किसका, pfc और लीनियर का। ओके, तो आपको ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है और ऑप्टो कपलर भी आपको इसी तरीके से पहचानना है। समझ में आया? तो अब हम एक एक बॉक्स को थोड़ा देख लेते हैं कि pfc वाला बॉक्स कैसा होता है और लीनियर वाला बॉक्स कैसा होता है। तो आपको जो pfc ऑन और लीनियर ऑन कराने का जो सप्लाई है वो किस पे चेक करना है, कौन से ऑप्टो कपलर पे आएगा, वो आपको मैंने बता दिया। उस ऑप्टो कपलर के जो प्राइमरी साइड में होते हैं उसके दोनों लेग पे 19-20 वोल्ट रहेगा और वहाँ पर एक छोटा ट्रांजिस्टर भी लगा रहता है। ओके, तो जो हमारा pfc वाला सेक्शन होता है, जैसे कि 300 वोल्ट, बिल्कुल सेम हमारा सेक्शन एलईडी ड्राइवर जैसा ही होता है। यहाँ पर एक मॉसफेट लगा दिया जाता है और आगे एक डायोड लगा के आगे भेज दिया जाता है। मतलब कि यहाँ पर जब तक ये।